तो आज का हमारा ये नया श्लोक है, शायद इस कक्षा का पहला श्लोक है। और इसकी पुनरोक्ति भी करेंगे जब हम सप्ताहांत वाली कक्षा में मिलेंगे, शनिवार रविवार वाली, तब एक बार पुनरोक्ति भी करेंगे बाकी सबके साथ भी मिलके।
हाँ। हाँ। हाँ, अवश्य। वस्तु हाँ, वस्तु हाँ। बढ़ती है ना?
हाँ, अभिवादनशीलस्य नित्यम वृद्धोपसेविनः, तो जो हमेशा सम्मान करता है बड़ों का, और नित्य मतलब हमेशा हर दिन, वृद्धोपसेविनः वृद्धों की सेवा भी करता है। चत्वारि तस्य वर्धन्ते, उसकी ये चार चीज़ें बढ़ती हैं, बढ़ जाती हैं।
हुँ।
आयु, विद्या, यशो, बलम।
हाँ।
आयु, विद्या, यश और बल।
अच्छा, अरे वाह! हुँ। बड़ा सुंदर श्लोक है।
हम्म, बहुत बढ़िया।
यशो बल ओके। ये मतलब किधर से मतलब कौन से पुराण या ग्रंथ से है ये?
आ, कुछ श्लोक, बहुत सारे श्लोक ऐसे हैं जो आपको आ, किसी सीधे सीधे वेद के अंदर या पुराण के अंदर नहीं मिलेंगे, क्योंकि सुभाष सुभाषित हैं ये।
अच्छा।
तो सुभाषित का अर्थ जो है कुछ अलग से सिखाना होता है। तो ये हमको हमारी कई सारी,
अच्छा, ऋषि मुनि हाँ, गुरुकुल में।
हाँ, गुरुकुलों में या हमारी स्कूल की पुस्तकों में, इस इन तरह की जगहों में जहाँ पे कई सारे लोगों ने इनको जमा करके, जैसे हितोपदेश होते हैं, जातक कथाएं या पंचतंत्र है, तो इनको भी संस्कृत में ही लिखा गया था।
हाँ, हाँ, हितोपदेश। सुविचार अ, एक अ, अर्थ का सुविचार है ये।
सुविचार, हाँ। तो पर फिर भी यदि ऐसा कुछ है, यदि किसी ग्रंथ से है तो मैं पता करके देख लूँगा।
अच्छा।
अभी तक तो मुझे ये सुभाषित के रूप में मालूम है, फिर भी मैं लिख लेता हूँ कि आ, कोशिश कर सकते हैं पता लगाने की कि ये आया कहाँ से है।
नहीं, नहीं, हाँ, ठीक है। अच्छा। ओके, मैं भी मैं भी कोशिश करूँगा मेरी तरफ से।
आप भी पता लगा के देख सकते हैं।
हाँ, अवश्य अवश्य।
ठीक है।
हाँ।
तो भवान् संस्कृतं पठसि वा?
आं संस्कृतं पठामि।
हाँ, उत्तमम। और आपने किसी और से बात करने की कोशिश की?
धन्यवाद।
अ, आप
घर पे माताजी से बात अ अ, कोशिश की बात करने की माताजी से, तो उन्होंने भी अ, उत्तर दिए क्योंकि वो भी उन्होंने भी संस पढ़ा है संस्कृत 10वीं कक्षा तक।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो तो कोई ना कोई आपको यदि मिलता रहे इस तरह से बात करने के लिए तो वो सबसे अच्छा रहता है।
हाँ। हाँ। हमारी वो प्रैक्टिस होती है तो हम हमको भी मतलब मज़ा आता है और अ, बाय हार्ट हो जाती है भाषा।
हाँ, सो भवान गृहे संस्कृतं अ, वदसि।
आं गृह संस्कृतं वदामि।
हम्म, गृहे। सो गृह के जो विभक्तियाँ हैं, अभी तक खैर हमने विभक्तियाँ नहीं सीखी, इसलिए आप अभी तो गृह यदि मन में आता है तो सीधे बोल सकते हैं, पर गृह जो शब्द है उसके राम, वृक्ष, इस तरह से उस, उस उसकी विभक्तियाँ चलती हैं।
राम हाँ।
तो जब हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे, जब हम विभक्तियाँ भी सीखेंगे, तब हमको समझ में आएगा कि क्योंकि हमको बोलना है हम घर में या घर पर संस्कृत बोलते हैं, है ना। तो घर पर जो है, सिर्फ हमने जैसे बोला गृह, तो गृह मतलब घर, उसमें घर पर या घर में नहीं आया।
अच्छा, हाँ। अच्छा।
तो गृह में जब गृहे लगा दिया या रामे, राम में रामे कर दिया, तो वो राम में या राम पर हो जाता है।
हाँ। आम, आम। राम भी ऐसे हाँ, माताजी बोल रहे थे कि ऐसे उसमें होती है।
हाँ, तो वो विभक्तियाँ हैं अलग अलग, सीखेंगे हम धीरे धीरे जैसे जैसे आवश्यकता पड़ती है। तो ये मैं एक वाक्य मैंने सीधे सीधे बोला कि भवान गृहे संस्कृतम वदसि। तो मैं पूछ भी सकता था, मैं आखिरी में यदि वा लगा देता तो मैं उसको प्रश्न बना देता कि आप घर पे संस्कृत बोलते हैं क्या या बोल रहे हैं क्या, पर मैंने सीधे बोला कि आप घर पर संस्कृत बोल रहे हैं, और आपने फिर उत्तर भी दिया। एक सेकंड रुकिएगा ओजस जी।
आम्, आम्।
हाँ ओजस जी, माफ़ कीजिएगा, दूरवाणी। हम्म, ठीक है, आपको ये चीज़ समझ गई ना
हाँ, हाँ।
कि जब हम घर पर या घर में बोलना चाहते हैं तो फिर हम गृहे लगाएंगे।
है, ओके।
यदि आपको संस्कृत में या संस्कृत पर कभी किसी वाक्य में उपयोग करना होता, जैसे मैं संस्कृत पर निबंध लिख रहा हूँ, ठीक है, तो मैं बोलना चाहूँगा कि अहम संस्कृते निबंधम लिखामि, तो तब संस्कृते हो जाएगा क्योंकि संस्कृत पर, पर या मैं के लिए गृहे या एक ही मात्रा लग जाती है शब्द में। अहम संस्कृते वाक्य भी बोल सकते हैं, मैं बोल देता हूँ कि मैं संस्कृत में वाक्य लिख रहा हूँ, तो निबंध भी चलेगा, वाक्य भी चलेगा। और ऐसा भी चलता है शुरू शुरू में जब हम सीख रहे हैं ना, तो कोई शब्द का हमको अचानक से याद नहीं आ रहा कि हम संस्कृत में क्या बोलें, तो आप उस समय उस शब्द को वैसा का वैसा ही हिंदी में बोल लीजिए, वो भी चलेगा। क्योंकि जैसे जैसे हम भाषा धीरे धीरे सीखते हैं तो फिर हम सही शब्द वहाँ पे जोड़ते जाएंगे जैसे जैसे समझ में आता है। और क्योंकि संस्कृत बहुत ही विस्तृत भाषा है तो इसमें शब्द
हाँ।
लाखों करोड़ों शब्द संभव हैं।
तो इसका प्रश्न ऐसा रहेगा ना किम भवान किम लिखामि?
भवान किम लिखसि, हाँ,
इस सूत्र का प्रश्न लिखस हाँ, लिखसि सॉरी हाँ, वही।
तो आप यदि पूछना चाहते हैं कि आप क्या लिख रहे हैं या आप संस्कृत में क्या लिख रहे हैं, तो आप दोनों पूछ सकते हैं कि भवान संस्कृते किम लिखसि या फिर भवान किम लिखसि।
हम्म।
तो उसका प्रश्न भी यहाँ पे बना लेते हैं,
अच्छा, हाँ।
भवान किम
लिखसि।
लिखसि।
ठीक है, तो हम क्या कर रहे हैं अभी, और अभी नहीं, ये हर कक्षा में होगा कि जो भी चीज़ें हमको हर दिन, लगभग हर दिन काम में आने वाली हैं, या कोई जैसे हमने बोला कि आप घर पे संस्कृत बोलते हैं क्या, तो ये हमारी आम बोलचाल की भाषा है और ये हमको अभी काम आ रही है। मतलब ये कक्षा से जुड़ी हुई बात है कि मैं पूछ रहा हूँ कि हम संस्कृत पढ़ रहे हैं, इसलिए क्या आपने थोड़ा बहुत किसी से बोलना चालू किया क्या, तो मैं आपसे ऐसी जनरल पूछने की कोशिश कर रहा हूँ आम भाषा में।
हाँ।
तो ऐसी चीज़ें हम सीखेंगे तो आपको आदत अच्छे से पड़ेगी, क्योंकि हम वही बात कर रहे हैं जो हम असल में कर रहे हैं।
अच्छा।
हम मन से बना नहीं रहे कि अ, जैसे हम अचानक से ऐसे नहीं बोल रहे कि तालाब से कमल खिलता है, जबकि आपको कमल तो कहीं दिख नहीं रहा, पर तल ना कोई तालाब दिख रहा है।
हाँ। <chuckles> वही।
तो आ, मैं अभी और आ, मतलब कुछ पुस्तकों में होता है ना कई जगहों पे कि बहुत सारे मन से सोचना पड़ता है कि पक्षी आकाश में उड़ता है, तो पक्षी तो फिर भी आजकल आपको बाहर दिख जाएंगे तो आप बोल सकते हैं कि उड़ता है, पर हम वो ऐसी चीज़ें पहले सीखेंगे जो हमको अभी के अभी काम आ रही हैं,
एग्ज़ाम्पल के तौर हाँ, उदाहरण के तौर पे आते हैं। हाँ। अच्छा।
ताकि आपको आदत पड़े। तो जैसे भवान गृहे संस्कृतं वदसि, तो आप सीधे बोलेंगे कि आम, अहम गृहे संस्कृतं वदामि।
आम्, हाँ। वदस् वदामि हाँ।
तो उससे आपको आदत भी पड़ेगी, विभक्तियां भी धीरे धीरे समझ में आएंगी, संस्कृत से जानकारी बढ़ती जाएगी। और कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको दिखाऊंगा धीरे धीरे। जैसे अच्छा एक चीज़ आपको वो फीस वाली लिंक मिली क्या, जिसमें दो तीन ऑप्शन दिए हुए हैं आपको, जैसा भी समझ में आए, जब समझ में आए, कोई बंधन नहीं है, जब ठीक लगे।
कौन-सी लिंक?
आ, फीस वाली लिंक, गुरु दक्षिणा वाली लिंक।
नहीं, नहीं मिली।
तो एक पोस्टर जैसा शायद किसी ने शेयर किया था, कपिल जी ने किया था या मैंने ही किया था, अभी मुझे याद नहीं, पर एक पोस्टर था जिसमें हिंदी में ये लिखा था, संस्कृत बोलिए, संस्कृत में भाषा, संस्कृत पढ़िए। एक छोटा सा पोस्टर है एक सिंगल पेज का, तो उसमें वो यूपीआई का स्कैनिंग कोड भी है, एक दो लिंक्स भी हैं, तो उनमें से जो जिसको आसान पड़े वो उपयोग कर सकता है।
अच्छा।
तो अब मैं आपको एक
अच्छा। मतलब फीस
अ, क्या ओजस जी,
कब भरनी है?
तो मैं वही तो बोल रहा हूँ कि कोई बंधन नहीं है, कब भरनी है, क्या भरना है। आ, हर किसी की अपनी इच्छा पे वो रहता है। और यदि आप कोई अमाउंट कभी मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि डेढ़ सौ रुपये पर सेशन, पर कोई बंधन नहीं है। तो मैं वही बता रहा हूँ कि जो जितना, जिसको जितना समझ में आता है कि कोई कोई जैसे है तो वो हमारी दूसरी चीज़ों में वो मदद करते हैं। कुछ लोग दूसरी चीज़ों में भी मदद करते हैं।
अच्छा।
तो फिर मैं कभी किसी को फीस के लिए नहीं बोलता, बस सबको पता रहता है कि वो लिंक क्या है।
अच्छा।
तो जिसको जब करना होता है, जिसको जब आसानी होती है, जिससे जब बनता है, लोग अपना अपना करते रहते हैं।
योगदान देते अच्छा। तो मैं अंत में वो तो चलेगा ना?
और इसका क्या ओजस जी,
अंत में भरूँ तो चलेगा?
आप महीने के अंत की बात कर रहे हैं ना?
हाँ।
हाँ, कोई मुश्किल नहीं, क्योंकि कक्षाओं का तो अंत कभी नहीं होगा। तो आप यदि कक्षा के अंत में की बात कर रहे हैं तो वो तो शायद कभी नहीं आने वाला,
नहीं, नहीं।
क्योंकि संस्कृत तो चलते ही रहेगा, जब तक हम चाहें तब तक चलता ही रहेगा।
अच्छा, अच्छा। हाँ।
ये एक ऐसा परिवार की तरह है कि हर कोई संस्कृत में भाष बोलने में रुचि रखता है, तो सब लोग साथ में आते हैं, एक दो घंटे मिलके संस्कृत में मस्ती करते हैं, बातें करते हैं, नया नया सीखते हैं।
हाँ। हाँ।
तो इसका प्रयोजन जो है ऐसा है।
सही बात है।
तो मैं आपको दो पुस्तकें भी दिखाता हूँ। वैसे तो बहुत सारी हैं, पर ये दोनों बहुत काम की हैं। तो आपको फिर मैं अभी एक साइट भी दिखा दूंगा जहाँ से आप आराम से ऑर्डर कर सकते हैं। आपको दिख रहा है ये?
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, दिख रहा है। हिंदी संस्कृत शब्दकोशः और आंग्ल संस्कृत कोशः। हाँ, दिखा।
हाँ, तो एक हिंदी से संस्कृत वाला है और एक इंग्लिश से संस्कृत वाला है।
इंग्लिश संस्कृत अच्छा।
ठीक है। और इतनी सस्ती किताबें मैंने जीवन में कभी नहीं देखी। ये हिंदी से संस्कृत वाली है पचास रुपए की, शब्दकोश है, पूरा डिक्शनरी है, ठीक है।
अच्छा। अरे वाह!
और ये अंग्रेजी से संस्कृत वाली पच्चीस रुपए की है।
अच्छा, अच्छा।
तो कुल मिला के पचहत्तर रुपए में दोनों किताबें आ गई।
अरे वाह! कितने रुपए?
हम्म और फिर एक ये है, ये देखो आपको पास से दिखाता हूँ थोड़ा सर।
हाँ, हाँ। संस्कृत वदतु। हाँ, हाँ, दिखा।
हाँ, तो ये ना एक पतली सी छोटू सी बुकलेट है, आपको इसके साइज से पता चल रहा होगा कि ये छोटे साइज है इसका, है ना।
हाँ, एकदम पॉकेट साइज़ है।
हाँ, तो इसमें लगभग पच्चीस तीस पन्ने हैं। और इसमें क्या है, जैसे आपने वैसी किताबें देखी होंगी ना, learn Marathi in thirty days,
हाँ, हाँ।
या जल्दी से कुछ बोलिए, तो मतलब आप कहीं जान जा रहे हैं, मान लो चेन्नई जा रहे हैं और वहाँ पे सिर्फ तमिल चलेगी, तो कोई आप कोई ऐसी चीज़ चाहते हैं जिसको देख के आपको कम से कम वहाँ की आम भाषा थोड़ी थोड़ी बोलनी समझ में आ जाए एक दो घंटे में।
हाँ। अच्छा।
तो ये वैसी पुस्तक है कि किसी को यदि संस्कृत से इंट्रोड्यूस करना है कि कैसे आसानी से थोड़ा बहुत संस्कृत बोला जा सके, आम आम उपयोग की संस्कृत।
हाँ।
और ये सिर्फ पाँच रुपए की है। मुझे तो भरोसा ही नहीं होता कि पाँच रुपए में आज होता क्या है।
अरे वाह!
तो
कुछ मिलता ही नहीं है।
हाँ, तो ये जो है ये सभी संस्कृत भारती की हैं। आपको दिख रहा है लिखा हुआ संस्कृत भारती?
हाँ।
नीचे लिखा हुआ है।
पब्लिकेशन मतलब हाँ, पब्लिकेशन है वो।
हाँ, तो ये सभी संस्कृत भारती की ही हैं जो अभी मैंने आपको दोनों तीनों दिखाए। और इनका इतना कमाल का साहित्य है पूरे संस्कृत का कि मतलब यदि आप ऑर्डर करने बैठेंगे तो आपको लगेगा कि ये भी कर लें वो भी कर लें, मतलब इतनी सारी चीज़ें नजर आएंगी।
अच्छा। हाँ, मुझे बहुत शौक भी है, मेरे पास पुस्तकें बहुत सारी मेरे पास 500 से ज़्यादा पुस्तक भी है घर पे, मुझे बहुत शौक है पढ़ने का।
अरे वाह वाह, बहुत ही बढ़िया। फिर इनका एक स्कूल स्टाइल पाठ्यक्रम भी है, तो जो बच्चों को स्कूलों में पूरे पूरे छः छः महीने या सालों साल भर में सिखाया जाता है।
हाँ,
तो आपको ये दिखेगा, जैसे ये दिख रहा है प्रपद्या, ठीक है।
प्रपद्या, हाँ।
फिर ये अगली क्या है ये?
सुपदा।
सुपदा, हाँ।
सुपदा।
फिर ये
हाँ। सुषमा।
सुषमा, फिर तो और हर एक पे आपको वो एक नंबर लिखा दिख रहा है ना, जिसपे वो
ओ हो हो! सुभाषा, मेरे पास ये बुक है, हाँ।
सुभाषा है क्या? ये सारी हैं?
हाँ। नहीं, नहीं, सुभाषा मेरे पास मैंने सच देखी है ये वाली, मेरे पास शायद से है, हाँ।
हाँ हाँ, तो अब वो क्लास जैसे कक्ष के बच्चों के स्कूलों में ना ये वाली पुस्तकें पूरे उनके पाठ्यक्रम में चलती हैं, कई सारे अ, बच- स्कूलों स्कूलों में।
अच्छा।
तो वो संस्कृत भारती से मैंने मंगा के रखी हैं, क्योंकि अब हमारे यहाँ एक तो स्कूल के पाठ्यक्रम में भी ये काम में आ जाती हैं किस किसी किसी के,
हाँ, और खुद के लिए भी काम में आती है।
और फिर अपन को भी मज़ा आता है उससे देखने में पढ़ने में।
स्वयं के लिए।
तो फिर और बहुत रंगीन बड़ी सुंदर है, अंदर भी बड़ा अ, रंगीन पुस्तकें हैं, तो वो पढ़ने में इंटरेस्टिंग, मतलब बड़ी रुचिकर किताबें।
हाँ, अभ्यास होता है। वाह, वाह!
तो संस्कृत भारती की मैं आपको वेबसाइट दिखा देता हूँ, यदि आपने पहले नहीं ऑर्डर किया है तो।
हाँ। अवश्य, हाँ।
अ, संस्कृत भारती, आपको स्क्रीन दिख रहा है क्या?
नहीं, नहीं आया कुछ।
ये
हाँ, अभी आया।
अच्छा, तो मैं आपको ये लिंक भी भेज देता हूँ वैसे तो, संस्कृत भारती डॉट इन।
हाँ, हाँ, अवश्य, कोई बात नहीं। अच्छा रहेगा।
हाँ, तो आपको दिखेगा कि ये साइट खुद भी पूरी संस्कृत में है, और इसमें यहाँ अ, दाईं तरफ दो ऑप्शन है कि आपको संस्कृत में देखना है कि इंग्लिश में देखना है।
हाँ।
तो आप इंग्लिश सेलेक्ट करेंगे तो फिर वो पूरा साइट इंग्लिश में दिखने लगेगी।
हाँ।
जैसे आप देखो होम, अबाउट, कोर्सेज और ये सब।
बुक स्टोर, हाँ।
और अ, संस्कृत में किया तो अब पूरा संस्कृत में हो गया। तो ये जो पुस्तक विक्रयणम है, ये वो बुक स्टोर वाली जगह है।
अरे!
तो बहुत बढ़िया बढ़िया हैं, आप इसको देखेंगे तो मज़ा आएगा।
अरे वाह!
और इसमें से, क्योंकि अभी आप, मुझे तो खुद विश्वास नहीं होता, वो जो छः सात किताबें अभी मैंने आपको दिखाई, वो उतनी पूरी की पूरी आने में मुश्किल से साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये लगे हैं, जितने में <laughs> दूसरी तरह की किताबें एक दो भी नहीं आती, दो ढाई।
हाँ। अरे वाह! एक अ, उसमें आती है नॉवेल हाँ, वही।
और उतने में ये सात आठ किताबें आ गई। और मैं तो अभी ये भी सोचता हूँ कि अभी मैं जब भी संस्कृत भारती की अगली अगली कभी कुछ कुछ और ढूंढता रहता हूँ, इन, इन लोग के नए नए भी आते रहते हैं।
वाह, वाह! बहुत बढ़िया।
तो अभी क्या है, वो जो संस्कृतम वदतु मैंने दिखाया ना, वो पाँच रुपए वाली, तो वो तो मैं पाँच दस मंगा लेता हूँ हर ऑर्डर के साथ, क्योंकि उसमें वो तो ऐसी चीज़ है ना कि आप किसी को भी गिफ्ट भी कर सकते हो, किसी को भी उपहार में दे सकते हो, कि जिसको भी थोड़ी भी रुचि है संस्कृत सीखने की तो उसको दे दो कि भैया चलो इतने से तो तुम आम आम बोलने लायक तो अच्छे से सीख जाओगे, फिर और रुचि है तो फिर और किताबें बताएंगे हम।
हाँ। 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 अरे वाह! हाँ, बहुत अच्छी ब बहुत बढ़िया चीज़ है, वही। तो आप वही। वही। वाह!
तो वो तो बहुत ही बढ़िया है। और उसमें दो वर्जन आते हैं, मतलब ये जैसे है ये हिंदी वाला है तो हिंदी संस्कृत, हिंदी में संस्कृत वो दिखा, जैसे आपको मैं एक पेज दिखाता हूँ तो आपको दिखेगा जैसे धन्यवाद लिखा है या स्वागत लिखा है, तो वो संस्कृत में लिखा है और हिंदी में लिखा है साथ में, कि किसका क्या मतलब है।
हाँ, सिखाता है। हाँ।
वैसे ही इसी का एक इंग्लिश वर्जन भी आता है, स्पीक संस्कृत ऐसे कुछ, वो भी पाँच रुपए की है, तो जो चाहे जो मंगा सकते हैं। तो संस्कृत भारती बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही कमाल की जगह है,
अरे वाह! लिंक का मतलब वो है जगह है वो।
वेबसाइट है। तो आप देखिए जब आपको मन होगा आप बिल्कुल मंगा सकते हैं। जैसे मेरे ये भी एक बहुत अच्छी है, ये तो आपको दिख रही है क्या, ये संस्कृत व्यवहार साहस्त्री,
हाँ।
ये पीली कलर की
हाँ, हाँ।
है ना, तो इसमें भी लगभग उसी तरह की चीज़ है जो अभी संस्कृतम वदतु जो मैंने आपको दिखाई, पर इसमें क्या है कि ये साहस्त्री है, तो साहस्त्री मतलब एक हज़ार संस्कृत के वाक्य इसमें आपको आम भाषा में जो उपयोग हो सकते हैं वो मिल जाएंगे।
हाँ। अच्छा, ओह!
तो ये भी बहुत महंगी नहीं है, बीस रुपए की है।
वाह, वाह!
तो मतलब आप जितनी चीज़ें देखेंगे ना इतना सस्ता लग, आपको लगेगा कि हज़ार रुपए में तो मैं पूरा भंडार पंद्रह बीस पुस्तकें मंगा सकता हूँ, इतना मज़ा।
₹20 की। वही, बहुत बहुत अच्छा रहेगा।
और हर ऑर्डर के साथ वो पाँच छः, वो पाँच पाँच रुपए वाली तो मैं मंगा ही लेता हूँ, <laughs> क्योंकि वो किसी को भी अपन गिफ्ट कर सकते हैं।
बहुत सुंदर। <laughs> बरोबर।
क्योंकि क्या होता है शिपिंग कॉस्ट भी जुड़ती है ना, तो अब यदि मैं पाँच रुपए वाली अलग से मंगाऊं तो उसकी शिपिंग ही दो तीन रुपए टाइप ऐसे जुड़ जाएगी, या शायद पाँच रुपए से ज़्यादा तो शिपिंग ही हो जाए।
हाँ। हाँ।
तो वो बड़े ऑर्डर के साथ वो पाँच वाली चार पाँच मैं हमेशा मंगा लेता हूँ।
हाँ, वही।
सोचो पाँच भी ली तो पच्चीस रुपए में पाँच आ जाती है, मतलब भरोस ये अविश्वसनीय है कि इतनी सस्ती कोई चीज़ हो सकती है।
वही।
आज के जीवन में।
वही।
तो इसलिए ये बहुत अच्छी और अच्छी का मतलब ये सिर्फ वेबसाइट नहीं है। संस्कृत भारती जो है भारत का सबसे बड़े संस्कृत शिक्षण संस्थानों में से भी है। तो सबसे बड़े संस्कृत पब्लिकेशन, संस्कृत शिक्षण, तो इनके बहुत सारे पाठ्यक्रम हैं।
अरे वाह!
जैसे अभी दिखाया ना मैंने वो स्कूल की किताबें, तो बहुत सारे स्कूलों में, बहुत सारे विद्यालयों में इनके पूरे पूरे पाठ्यक्रम पूरे पूरे साल के छठ जैसे छठवीं से चालू होता है तो छठवीं, सातवीं, आठवीं, ये खूब सारे पाठ्यक्रम चलते हैं बढ़िया बढ़िया।
हाँ, हाँ, देखिए। अच्छा, ओहो!
और इन लोगों के संवादशालाएं भी होती हैं, तो आप साइट को थोड़ा एक्सप्लोर करेंगे तो आपको मिलेगा कि जैसे मुंबई में, पूना में ये लोग के जैसे अपन अभी ऑनलाइन बातें कर रहे हैं ना, वैसे जब ये सब नॉर्मल हो जाएगा तो इनके प्रॉपर आप कहीं पे जाओगे कोई हॉल में, वहाँ सौ दो सौ लोग आए होंगे और सब लोग संस्कृत सीख रहे होंगे, तो सब लोग मिल के एक दो घंटे तीन घंटे बैठ के संस्कृत में बातें करेंगे, चर्चाएं करेंगे, तो ऐसा होता है। तो वही है वो संवादशाला टाइप का।
अरे वाह!
तो बढ़िया है, बहुत अच्छा। संस्कृत भारती तो बहुत ही कमाल का जगह है।
हाँ, बहुत अच्छा ऑर्गनाइज़ेशन है।
तो आप मंगा सकते हैं थोड़ी बहुत चीज़ें आपको रुचि आए तो।
अच्छा, हाँ।
और इनके दिल्ली में है, बेंगलोर में है, कई जगह हैं, तो आप ऑर्डर करेंगे तो वो तो अपने आप कहीं ना कहीं से आता है।
अवश्य, अवश्य।
दोनों में से मेरे ख्याल से ज़्यादातर दिल्ली से आता है।
अच्छा। अच्छा।
तो ठीक है, बस अभी मैं आपको वही दिखाना चाह रहा था कि आपको पता चल जाए संस्कृत भारती के बारे में। तो इससे कुछ जो मेरा जैसे जो भी लोग कभी पढ़ते हैं, इसकी जो फीस थोड़ी बहुत जो भी कोई कोई दक्षिणा देता है, तो मैं यही किताबें इनसे मंगाता हूँ और फिर संस्कृत से जुड़ी हुई चीज़ें ही करता हूँ उनसे।
हुँ, हुँ।
तो
अच्छा, वाह, वाह!
तो चलता रहता है कुछ ना कुछ इस तरह का। कुल मिला के संस्कृत बढ़ती रहे, फले फूले, लोगों को समझ में आने लगे।
हुँ। वही बस।
जैसे हम आज दो लोग बात कर रहे हैं, वैसे ही क्लास के टाइम हम चार पांच लोग बात करते हैं, वैसे ही एक और क्लास है जिसमें अब पाँच सात लोग, ऑलमोस्ट दस लोग होने वाले हैं।
हाँ।
तो आप लोगों का भी धीरे धीरे जब वो लेवल पे आ जाएगा, क्योंकि हमारा वैसे भी स्पीड डबल है।
अरे वाह! हाँ।
जो पहला बैच है उसकी हफ्ते में एक क्ला एक कक्षा होती है, और हमारा जो बैच है उसकी हफ्ते में दो, शनिवार और रविवार दोनों दिन है, तो हम उस उस स्तर पे जल्दी पहुंच जाएंगे।
अच्छा। अच्छा, वो हमें तो 2 होती है। हाँ।
तो एक बार वो समय आ जाएगा तो हम दोनों ग्रुप्स को फिर दोनों समूहों को मिला देंगे, दोनों को मर्ज कर देंगे।
हाँ, सही बात है। जोड़ देंगे।
हम्म।
हुँ।
ताकि फिर सब लोग एक साथ मिलके और मस्ती। असल में मज़ा आता है यही कि संस्कृत में चुटकुले हो जाते हैं और ऐसी आम चीज़ों में, जैसे मैंने आपसे पूरा पूछा कि जैसे मैंने आपसे पूछा कि भवाम भवान गृहे किम करोसि, मतलब आप घर में आप क्या करते हैं?
हाँ, नया शब्द बनता है। संस्कृतं वदामि किं करोषि?
तो एक आपने बोला कि अहम संस्कृते पठामि एवं अहम धावामि।
वदामि।
तो अब धाव मतलब दौड़ना होता है।
भावः अच्छा।
तो मतलब आप अपने मन से कुछ भी रिलेटेड चीज़ें जोड़ सकते हैं कि मैं संस्कृत भी पढ़ता हूँ और मैं दौड़ता भी हूँ।
हाँ।
तो ऐसा एक दो दिन होता रहता है, मतलब कोई ना कोई अपने मन से कुछ अचानक से नया ऐसा बोल देता है कि सबको बाकी सबको हंसी आ जाती है, मज़ा आ जाता है।
अच्छा। हाँ।
तो ऐसा चलता रहता है क्लास में।
अच्छा। हाँ।
तो बस तो आज मुझे थोड़ा सा जल्दी रखना पड़ेगा, रुकना पड़ेगा, क्योंकि एक और कॉल आने वाली है अभी।
हाँ, ओ
पर आप इस श्लोक को कोशिश करके देखिए, याद हो जाएगा आराम से।
अच्छा, अच्छा, कोई कोई आपत्ति नहीं। कंठे था कर हाँ, अवश्य।
कंठस्थ करेंगे तो अगली कक्षा में आप खुद से बोल के देखिएगा।
अवश्य, अवश्य।
ठीक है, चलिए तो नमो नमः ओजस जी, फिर मिलते हैं।
हाँ। नमो नमः, नमो नमः जी।
मैं रिकॉर्डिंग आपको भेज दूंगा, रिकॉर्डिंग हो रही है।
अवश्य, अवश्य। और वो लिंक भी ज़रा भेजना संस्कृत भारती और वो फ़ोटो जो बुक्स है ना पुस्तक की एक पिक अगर पॉसिबल है तो, तो वही मँगाना अ, उचित रहेगा उसको।
अच्छा, तो अरे असल में इसमें तो बहुत सारी हैं, मतलब आप इसमें आएंगे तो अभी वजह से मैं थोड़ा थोड़ा नीचे जाके आपको दिखाता हूँ। तो एक ये साहस्त्री आप बिल्कुल मंगा सकते हैं, ये संस्कृत व्यवहार शास्त्री।
हाँ। अच्छा।
ठीक है, फिर थोड़ा सा नीचे चलिए तो ये वो वाली दिख रही है जो अभी अपन ने देखी ना, सुभाषा।
सुभाषा हाँ।
फिर ये नाट्य उल्लास भी अच्छी है, जिसमें बच्चों के नाट्य स्टाइल में संस्कृत के छोटी छोटी कहानियाँ हैं।
हाँ।
बच्चों की ही नहीं, मतलब कोई भी उपयोग कर सकता है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि बच्चे ही करेंगे।
अरे वाह!
क्यों बच्चे ही क्यों करेंगे, संस्कृत तो हर किसी की भाषा है।
हाँ। वो थी ना संस्कृत वदामि वो नाम था ना वो 5 रुपए वाली किताब का?
हाँ आएगी आएगी, बहुत सारी हैं इसमें तो दिखाता हूँ।
संस्कृत वदामि। अच्छा।
फिर ये भी एक मैंने ली थी, साइंस इन संस्कृत, ये भी अच्छी है, संस्कृत भाषा के थ्रू विज्ञान।
अरे वाह!
फिर मेघदूत है कालिदास की, ऐसे तो बहुत है। महाभारत है, सचित्र महाभारत, तो ये कॉमिक स्टाइल में महाभारत है संस्कृत में, ये भी अच्छी चीज़ है।
अच्छा, हाँ।
फिर बाल कथा, बाल नाट्य वल्लरी, ये भी अच्छी है। सुख तो आप देखते रहो तो मज़ा आ जाएगा ये वाली साइट पे तो ऐसी ऐसी।
अरे वाह! वही।
हाँ मतलब ऐसा लगता है जैसे सब मंगा लो। मैं भी धीरे धीरे वही करता हूँ, थोड़ा थोड़ा करके, कभी दो कभी चार कभी पाँच ऐसे अ, करता रहता हूँ ऑर्डर।
हाँ, मतलब इकट्ठा होते तो अच्छी बात है वही।
अच्छी चीज़ें ही जमा होती, और इनके सारे पब्लिकेशंस बहुत ही बढ़िया हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो काम नहीं आएगा आपको।
अच्छा, अरे वाह!
अ, महाक्षत्रिय, मेघ मल्हार,
अरे वाह, वाह, वाह!
वसुदेव।
वैसे नॉवेल्स भी होगी ना इसमें संस्कृत में नॉवेल्स भी होगी शायद से।
क्या होगी?
नॉवेल नॉवेल जो हम पढ़ते हैं इंग्लिश और हिंदी में।
नॉवेल्स, हाँ यही तो दिखा ना अभी, मेघदूत दिखा कालिदास का, और भी क्या दिख, काफी सारे दिख रहे हैं उसमें। आनंद मठ है, और महाभारत है, रामायण है, आनंद मठ अब भी गया।
रामायण दिखा हाँ, हाँ।
फिर ये पंचतंत्र है, संक्षेप में पंचतंत्र।
अरे वाह! पंचतंत्र।
फिर ये महात्मा नाम चरितम, मतलब महापुरुषों की जीवनियाँ।
क्या बात है।
विशंभरा, ये विशंभरा आपने शायद सुना होगा।
अच्छा, अच्छा। नहीं, नहीं सुना।
अ, मेघवाहन, यदु महाराज, व्यूह भेद, तो ये अभिमन्यु के ऊपर है व्यूह भेद।
अरे वाह!
तो
वाह, वाह!
स- बहुत बढ़िया बढ़िया। पंचतंत्र, भाषा पाक, संदेश संस्कृतम भाषा, ये है वो आंग्ल संस्कृत कोश और संस्कृतम वदतु जो ये अपन ने देखी।
हाँ। हाँ, ये वाली हमने भी देखी थी।
और इसी के नीचे ये हिंदी वाली है संस्कृतम वदतु।
वदतु।
एक इंग्लिश वाली है, एक हिंदी वाली है, दोनों पाँच पाँच रुपए की ही है।
अच्छा। अच्छा।
फिर ये वो वाला है हिंदी संस्कृत शब्दकोश जो हिंदी वाला अभी हमने देखा।
अरे हाँ। हाँ।
तो आप साइट में थोड़ा ऊपर नीचे देखिएगा अपने कंप्यूटर पे या लैप मोबाइल पे, जैसे भी आपको सारी मिल जाएंगी।
मिल जाएगी।
और भी दो चार शायद इंटरेस्ट आएगा तो वो भी आप कर सकते हैं, अपने अपने रुचि के ऊपर भी है।
हाँ।
फिर ये ग्रामर अभी जो हम पढ़ रहे हैं, ये संधि समास ग्रामर के थोड़े और गहरे नियम वियम हैं, बहुत कुछ है।
हाँ।
तो धीरे धीरे जैसे जैसे हम उसमें घुसते हैं फिर तो नई नई ऐसी चीज़ें निकल के आती जाती हैं।
अरे वाह, वाह! पुस्तकें हाँ, आती है।
हम्म। पर ये बहुत बढ़िया संग्रह है संस्कृत भारती का।
हाँ, बहुत अच्छा।
तो बस ठीक है, मिलते हैं फिर ओजस जी।
हाँ, हाँ।
नमो नमः।
अवश्य।
शुभ रात्रि।
हाँ। नमो नमः। शुभ रात्रि। <chuckles> चलिए।